टीएस टीवी में आपका स्वागत है अमरीका में बोल रहे थे ओएसी तबी पाकिस्तानी ने पूछा ये सवाल देखिए वीडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें पाकिस्तान जब बना हमारे मुज़र्गों ने उसकी मुखालिफत की थी हम लोग पाकिस्तान नहीं गए इसलिए नहीं गए क्योंके हमारा मानना ये था कि जिस सर्जमीन पर हमारे बज़र्गों ने जहाबानी और जहाफ़शानी की है और जिस सर्जमीन पर हमारे बज़र्गों ने अंग्रेजों से इस मुलक गुलामी की चुड़ाने के लाई रड़ी है हमने अपने इस मुल्क को माना है अब जो लोग गए है वो गए है जो नहीं गए वो नहीं गए अब तीसरी बात यह है कि जो रजाकार थे वो चले गए जो वफादार थे रहे गए तो अब उनको भाई मानना नहीं मानना देखिए हमारा मानना यह है कि भारत के अत्राफ में जितने मुमालिक हैं उन सबसे हमारे तालुकात अच्छे होने चाहिए मगर मुंबई में जो टरुरिजम का एक्ट हुआ उसको कोई डिनाई नहीं कर सकता कि अजमल का सबब ये लोग सब आए पाकिस्तान से आए मैं खुद एक निजमाबाद की फैमिली को जानता हूँ एक शादी शुदा बच्ची थी जिसको पांच यच्छे दिन हुए थे शादी होके वो लोग शादी के बाद मुमबई गए उस बच्ची के हातों की महंदी में ने उतरी थी वीटी स्टेशन पर गोली लगके मर गए बच्ची ओ तो ये जुरूरी है कि हम जिस खित्ते में रहते हैं वहाँ पर स्टेबिलिटी हो और सब अच्छा हो मगर आपको एक बैड न्यूस सुना रो मैं अभी पार्लिमेंट की जो नई बिल्डिंग बनाई गई उसमें एक अंग्रेजी में मुरल बलते हैं एम यो आरेल वो लगाया गया जिसमें अखन भारत का नक्षा दिखाया गया उसमें पाकिस्तान भी आ गया बंगलादेश भी आ गया बुठान भी आ गया अफगानिस्तान भी आ गया तो मैं बीजी बार गया लिए ओला मुबारक भाई जल्दी चलो मैं ले क्या तमाशा है अब लगा दिया अखन भारत का अब ये मिनिस्ट्र अफेर्स को बड़ी परिशानी होने वाली है कि आपने अपने पार्लिमेंट के अंदर उस नक्षे में सब को मिला लिया तो अब बताईए आप पाकिस्तान भी आ गया बंगलादेश भी आ गया बूठान भी आ गया बर्मा भी आ अफगानिस्तान भी आ गया पूरा अखन भारत का खाब श्री नरेंदर मोडी लगा दी अंदर अब देखिए आप लोगे को ने मालू किया हमने ने मालूं उत मुमालिक में क्या होने वाला है मगर हम तो क्लेia में हमारा है बोलके क्लेब क्लेम कर दिए बिए कैपिल सी झासरा अब तो बहुत करते देखिए हम तो बोले के ले लो जाके आप आप अफगानिस्तान से शुरू करना चाहिए उनको जो काम अंकल सैम नहीं करे अंकल मोडी कर देंगे शायद नहीं मालू